Hello guys, you are most welcome on A to Z motivational. आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं भगवान भोलेनाथ को क्यों प्रिय है बेलपत्र, जानिए इसके पीछे की पौराणिक कथा क्या है। आज के वीडियो में सावन का महीना जल्द ही शुरू होने वाला है। आपको बता दें कि इस साल 22 जुलाई से सावन की शुरुआत हो रही है। भगवान भोलेनाथ को ये महीना बहुत प्रिय है। श्रावण मास में भगवान भोलेनाथ की पूजा की जाती है। भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए उनके प्रिय चीज़ों का भोग लगाया जाता है, इसलिए हम पूजा में भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र भी चढ़ाने होते हैं। बेलपत्र के पत्ते भगवान शिव को बहुत प्रिय होते हैं, इसलिए अगर भगवान शिव की पूजा में बेलपत्र न चढ़ाया जाए तो उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है। बेलपत्र के जो तीन पत्ते आपस में जुड़े होते हैं उन्हें पवित्र माना गया है। तीनों पत्ते आपस में जुड़े हुए होने से इसलिए इन तीनों पत्तों को त्रिदेव माना गया है। और कुछ का मानना है कि तीनों पत्ते महादेव के त्रिशूल का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। मान्यता है कि शिवलिंग पर बेलपत्र की तीन जुड़ी हुई पत्तियां चढ़ाने से भगवान शिव को शांति मिलती है और भगवान शिव प्रसन्न होते हैं। अगर भगवान शिव को प्रेम से सिर्फ बेलपत्र के पत्ते ही चढ़ाए जाए तो भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और मनचाहा फल देते हैं। और आइए जानते हैं भगवान भोलेनाथ को बेलपत्र चढ़ाने के नियम और लाभ क्या-क्या हैं। सबसे पहले तो जानते हैं कि बेलपत्र का महत्व है। शिव पुराण के अनुसार समुद्र मंथन से निकले विष के कारण संसार संकट में पड़ गया था। तब भगवान शिव ने सृष्टि की रक्षा के लिए उस विष को अपने गले में धारण कर लिया। इससे शिव के शरीर का तापमान बढ़ने लगा और पूरा ब्रह्मांड आग की तरह जलने लगा। इससे धरती पर सभी प्राणियों का जीवन दुर्लभ हो गया। सृष्टि के हित में विष के प्रभाव को खत्म करने के लिए देवताओं ने भगवान शिव को बेलपत्र खिलाया। बेलपत्र खाने से विष का प्रभाव कम हो गया। तभी से भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने की प्रथा चली आ रही है। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाने से जुड़ी पौराणिक कथा क्या है? जब समुद्र मंथन के बाद विष निकला तो भगवान शिव ने पूरे ब्रह्मांड को बचाने के लिए इस को अपने कंठ में धारण कर लिया। विष के प्रभाव से उनका कंठ नीला पड़ गया और वे नीलकंठ कहलाए और उनका पूरा शरीर बेहद गर्म हो गया, जिससे आसपास का वातावरण भी जलने लगा। चूँकि बेलपत्र विष के प्रभाव को कम करता है, इसलिए सभी देवी देवताओं ने भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाना शुरू कर दिया। शिव को शीतलता प्रदान करने के लिए बेलपत्र के साथ ही जल भी अर्पित किया जाने लगा। बेलपत्र और जल के प्रभाव से भोलेनाथ के शरीर में उत्पन्न गर्मी शांत होने लगी और तभी से भगवान शिव को जल और बेलपत्र चढ़ाने की प्रथा चली आ रही है। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाते समय इन बातों का खास ध्यान रखना चाहिए। शिवलिंग पर हमेशा तीन पत्ते वाला बेलपत्र चढ़ाना चाहिए। भगवान शिव को बेलपत्र चढ़ाने से पहले उसे अच्छी तरह से धो ले और फिर इस्तेमाल करें। जब भी आप भोले शंकर को बेलपत्र चढ़ाए तो ध्यान रखें कि बेलपत्र चढ़ाने के बाद जल चढ़ाना चाहिए। बेलपत्र चढ़ाते समय ओम नमः शिवाय मंत्र का जप भी करना चाहिए।
खास तौर पर सावन के महीने में इस तरह से अर्पित करें बेलपत्र। सावन में शिव जी को चंदन का तिलक लगाए, इसके बाद बेलपत्र, भांग, धतूरा आदि अर्पित करें। बेलपत्र अर्पित करने के बाद जल से अभिषेक करें। इसके बाद शिव जी के सम्मुख दीप जलाए और भोग में केसर की खीर लगाए। जय भोलेनाथ। ओके गाइज, I hope जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then okay bye bye.